हेलो दोस्तों, welcome to accounting Seekho. दोस्तों, आज की हमारी यह वीडियो business organisation सब्जेक्ट के बारे में है और आज की इस वीडियो में हम समझेंगे articles of association के बारे में। इसे शॉर्ट में हम aoa के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों, इससे पहले की वीडियो में मैं memorandum of association यानी moa के बारे में भी डिटेल में बता चुका हूं। अगर आप उसके बारे में जानना चाहते हैं तो आप इससे पहले की वीडियो जाकर देख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम समझेंगे कि articles of association की मीनिंग, इसकी डेफिनेशन क्या होती है और इस articles of association में कंटेंट्स क्या-क्या होते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में हम डिटेल में समझेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ इसकी मीनिंग को समझते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है articles of association contents rules regulations regarding the management of a company's internal affairs. It defines the powers, duties and rights of managers, officers and the board of directors. Every company should have an aoa as a guide to refer to before making any minor or major business decision. तो इसका मतलब यह है कि articles of association एक कंपनी का दूसरा इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है, यानी पहला moa होता है यानी memorandum of association होता है, जिसमें कंपनी के ऑब्जेक्टिव्स डिफाइन किए जाते हैं और उन ऑब्जेक्टिव्स को पूरा कैसे करना है, काम कैसे किस तरीके से किए जाएंगे, वो सारी चीज़ें इस aoa में डिफाइन की हुई होती हैं। मतलब यह डॉक्यूमेंट जो होता है यह कंपनी के इंटरनल अफेयर्स, उसके मैनेजमेंट, उसके ऑपरेशंस को रेगुलेट करता है। एक कंपनी को ठीक तरीके से चलाने के लिए उसमें रूल्स रेगुलेशंस जो होते हैं वो सारे इसमें लिखे हुए होते हैं। इसमें कंपनी के जो मैनेजर्स होते हैं, जो ऑफिसर्स होते हैं और जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होते हैं, उन सभी के अधिकार, उनके कर्तव्य और उनके हक को इसमें डिफाइन किया जाता है। इस तरह हर एक कंपनी को article of association की ज़रूरत पड़ती ही है। तो इस तरह हम यह कह सकते हैं कि यह aoa यानी articles of association कंपनी और उसके जो मेंबर्स हैं उनके बीच का एक कॉन्ट्रैक्ट है जो उनके मेंबर्स के ड्यूटीज़ और उनके राइट्स को बताता है कि उनके कर्तव्य क्या हैं, उनके अधिकार क्या-क्या हैं, वो सारी चीज़ें इस articles of association में पहले से लिखी हुई होती हैं। अब यहाँ पर इसकी एक छोटी सी डेफिनेशन है। The articles of association is a document regulating the rights of members of the company among themselves and the manner in which the business of the company shall be conducted. तो इस डेफिनेशन का मतलब यह है कि यह articles of association एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो कंपनी के सदस्यों के बीच उनके अधिकार और कंपनी के व्यावसायिक कार्यवाही का तरीका को बताता है। मतलब इसमें यह डिफाइन किया जाता है कि कंपनी और उसके मेंबर्स जो हैं उनके बीच किस तरह से उनके अधिकारों और जिम्मेदारियों को चलाया जाएगा और नियंत्रित किया जाएगा, उन पर कंट्रोल किया जाएगा।
तो यह सारी बातें इस articles of association में पहले से लिखी हुई होती हैं ताकि आगे चलकर उन्हें कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो एक तरह से यह एक गाइडलाइन है जो कंपनी के इंटरनल फंक्शनिंग और मैनेजमेंट के रूल्स और रेगुलेशंस को डिफाइन करती है और कंपनी और उसके मेंबर्स के बीच एक्सपेक्टेशंस और रोल्स को क्लियर करता है। तो articles of association की मीनिंग और डेफिनेशन को जानने के बाद अब आइए जानते हैं कि इसके कंटेंट्स क्या-क्या होते हैं। contents of aoa यानी articles of association. तो यहाँ पर लिखा हुआ है the contents of articles of association vary from company to company given their requirements. तो दोस्तों इस articles of association में जो कंटेंट्स लिखे हुए होते हैं वो ज़रूरी नहीं है कि सारे जो कंटेंट्स लिखे हुए हों वो हर एक कंपनी के सेम हो। जो अलग-अलग कंपनियां होती हैं वो अपनी अपनी ज़रूरतों, अपनी रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से वो इसमें कंटेंट्स को लिखती हैं। तो कुछ कॉमन कंटेंट्स यहाँ पर थोड़े से लिखे हुए हैं, आइए इन्हें हम थोड़ा समझ लेते हैं। तो इसमें सबसे पहला है शेयर कैपिटल। दोस्तों एक कंपनी जब अपने शेयर्स को इशू करती है तो वह उन शेयर्स पर कितनी कैपिटल कलेक्ट करेगी, उनकी फेस वैल्यू क्या होगी, किन कंडीशंस में शेयर इशू और वापस लिए जा सकते हैं, यह सारी चीज़ें इसके कंटेंट में लिखी हुई होती हैं। दूसरा है डिविडेंड्स एंड रिजर्व्स। इसमें डिविडेंड की क्या कंडीशन है वो इसमें लिखी हुई होती है और इसमें रूल्स और प्रोसीजर को डिक्लेयर किया जाता है कि कंपनी कैसे अपने प्रॉफिट को शेयर होल्डर्स को देने के लिए कब और कैसे निर्धारित करेगी, उसके रिजर्व कितने रखे जाएंगे, यह सारी चीज़ें लिखी हुई होती हैं। नेक्स्ट है journal meeting and proceedings. Company की जनरल मीटिंग जो रखी जाएगी उससे रिलेटेड क्या रूल्स और रेगुलेशंस हैं वो सारे कुछ इसमें लिखे हुए होते हैं। नेक्स्ट है voting rights of members. Company के जो मेंबर्स हैं उनके वोटिंग राइट्स क्या हैं, यानी इक्विटी शेयर होल्डर्स और प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स के वोटिंग राइट्स क्या हैं और दूसरे मेंबर्स के वोटिंग राइट्स क्या होंगे, वो सब इसमें लिखे हुए होते हैं। नेक्स्ट है अकाउंट्स एंड ऑडिट्स। एक कंपनी जो भी बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करेगी उसका ऑडिट कैसे किया जाएगा और भी ऑडिट से रिलेटेड सारे रूल्स रेगुलेशंस इसमें लिखे हुए होंगे। नेक्स्ट बोरोविंग पावर्स। दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं कि एक कंपनी शेयर्स के थ्रू अपनी कैपिटल को कलेक्ट करती है, पर अगर आगे उसे और फंड की ज़रूरत पड़े तो वह लोन के थ्रू या डिबेंचर के थ्रू किस तरह से वह फंड कलेक्ट कर सकती है, यह सब पहले से इस articles of association में लिखा हुआ होता है, यानी इसके कंटेंट्स में सारी चीज़ें लिखी होती हैं। नेक्स्ट है the method of keeping and recording the books of accounts. एक कंपनी के अकाउंट्स बुक को मेंटेन करने, उसे सिस्टमेटिक रखने के क्या मेथड हैं, मतलब फाइनेंशियल रिकॉर्ड किस तरह से रखे जाएंगे, बुक कीपिंग किस तरह से की जाएगी, accounting स्टेटमेंट जो है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है वो किस तरह से प्रिपेयर की जाएंगे, वह भी इसमें लिखा हुआ होता है। तो articles of association में इसका नेक्स्ट और लास्ट कंटेंट है special provisions for winding up of a company. तो इसका मतलब है बंद होना। तो एक कंपनी के बंद होने के टाइम पर अलग-अलग जो रूल्स और प्रोसीजर्स फॉलो किए जाएंगे वो सारे कुछ इसमें पहले से लिखे होंगे कि किस तरह से असेट्स को सेल किया जाएगा, कंपनी की जो लाइबिलिटीज़ हैं वो किस तरीके से पे की जाएंगी। इसके साथ ही कंपनी की वॉलंटरी और कंपलसरी वाइंडिंग अप की कंडीशन भी इसमें लिखी हुई होती है। दोस्तों बस आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं अब आप articles of association के बारे में अच्छे से समझ गए होंगे कि इसकी मीनिंग क्या है, डेफिनेशन क्या होती है और इसके कंटेंट्स क्या-क्या होते हैं। इसमें अगर आपको और भी कंटेंट्स जानने हैं तो आप एक बार थोड़ा बुक से देख लीजिएगा, वहाँ पर और भी आपको मिल जाएंगे। तो अगर आप memorandum of association के बारे में डिटेल में समझना चाहते हैं तो आप इससे पहले की वीडियो को ज़रूर देखें और इसी तरह की और भी वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और business organisation की प्लेलिस्ट को भी एक बार ज़रूर चेक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.